Welcome students, मेरे चैनल Techy Pawan Academy में आपका फिर से स्वागत है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर Subscribe करें। हिंदी में समष्टि अर्थशास्त्र पहले से ही चैनल पर अवेलेबल है, आप प्लेलिस्ट चेक करें, सारे वीडियो देखने को मिलेंगे। इंग्लिश में हम Macro Economics को लेके चल रहे हैं, उसी क्रम में आज का हमारा वीडियो है forms and types of inflation. ये Economics का चैनल है, आपको यहाँ Economics के तरह तरह के वीडियो देखने को मिलेंगे। Types Of Inflation में हम देखिए 1 से लेकर 18 types Of Inflation देखेंगे। इसी में forms of inflation, creeping, walking, running, runaway ये भी देखने वाले हैं। तो आपने इतनी सारी inflation आज तक एक जगह पर नहीं देखी होगी, ये मेरा दावा है। आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलते हैं इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, देखिए number 1, meaning of inflation. सबसे पहले तो यही देख लेते हैं कि inflation क्या होती है ना। When there is a continuous and long term increase in the general price level, it is called inflation. अब यहां कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आए हैं, आप ध्यान दें। सबसे पहले कंटिन्यूअस वर्ड, ठीक है। दूसरा वर्ड कौन सा है, लॉन्ग टर्म आया है। और तीसरा वर्ड आया है जनरल प्राइस लेवल। तो कहने का मतलब ये जो तीन वर्ड है इसी पे ये inflation टिकी हुई होती है। कौन कौन से, कंटिन्यूअस, लॉन्ग टर्म और general price level. General price level क्या होता है, एक तो होती है इंडिविजुअल प्राइस, किसी कमोडिटी की प्राइस को या किसी गुड्स की प्राइस को हम इंडिविजुअल प्राइस कहते हैं, ठीक है। जनरल प्राइस लेवल में क्या होता है, कंट्री में जितनी भी गुड्स होती हैं लगभग उन सब की प्राइस को लिया जाता है, लगभग, है ना, ठीक है ना। तो इसलिए इसको जनरल प्राइस लेवल कहते हैं। और inflation क्या होती है, जब जनरल प्राइस लेवल में इंक्रीमेंट हो, जब general price level continue increase होता जाए लॉन्ग टर्म तक, तब जाकर हम उसे inflation कहते हैं। किसी एक दिन अगर इंक्रीज हो जाता है तो उसे inflation नहीं कहेंगे, लेकिन कंटिन्यू अगर लॉन्ग टर्म तक वो इंक्रीज होता रहे, general price level, prices of goods and services increase होती रहे, तो उसे हम क्या कहेंगे, inflation, ठीक है। इसी क्रम में आगे देखेंगे तो inflation means rising prices not high prices. तो फ्रेंड्स इसका मतलब क्या हुआ, rising prices not high prices. इसका मतलब है कि inflation का मतलब कभी भी आप ये मत समझ लेना कि हाई प्राइजेस हो रही है, प्राइजेस राइजिंग हो रही है। हो सकता है पहले प्राइजेस बहुत कम हो, अब राइज हो रही हो, ठीक है ना, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत ज्यादा हाई प्राइजेस हो रही हैं। Inflation को केवल और केवल राइजिंग प्राइजेस के रूप में काउंट किया जाता है, इसे हाई प्राइस के रूप में शो नहीं किया जाता है, ठीक है। हो सकता है 1% inflation हो, 2% ही हो, तो उसका मतलब हाई प्राइसेस नहीं होगा, लेकिन राइजिंग तो हो रही है ना prices. The rate of change in wholesale price index WPI is called inflation. ध्यान दे, जो डब्ल्यूपीआई है जिसे हम होलसेल प्राइस इंडेक्स कहते हैं, इसकी इसके अंदर जो चेंज आता है, इसकी जो रेट ऑफ चेंज है, उसी को हम inflation के रूप में जानते हैं इंडिया में। CPI reflects the average change in price prices paid by consumers at the retail levels, whereas WPI reflects changes in average wholesale prices for goods sold in bulk. अब देखिए दो कॉन्सेप्ट है, एक डब्ल्यूपीआई है इंडिया में और एक सीपीआई है। डब्ल्यूपीआई का यूज क्या होता है? डब्ल्यूपीआई जैसा कि इसके नाम से ही देखेंगे ये होलसेल की प्राइस को बता रहा है। तो होलसेल प्राइस क्या होती है? जो हम मार्केट में बल्क में जब सामान खरीद कर आते हैं, गुड्स एंड गुड्स खरीदते हैं ना, तो उसकी प्राइसेस को हम क्या कहते हैं? होलसेल प्राइस। आपने भी सुना होगा थोक, थोक में सामान खरीदा, होलसेल में सामान खरीदा, बहुत सारा सामान है ना, तो उसकी प्राइसेस को हम होलसेल प्राइस कहते हैं। ठीक, तो डब्ल्यूपीआई का यूज तो हम किसके लिए करते हैं? inflation काउंट करने के लिए, inflation की कैलकुलेशन के लिए इंडिया में किसका यूज किया जाता है? होलसेल प्राइस इंडेक्स का। जबकि सीपीआई क्या बताता है? सीपीआई बताता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। सीपीआई क्या बता रहा है? जो सीपीआई है वो बताता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। ये बताता है कि कंज्यूमर से रिलेटेड जो गुड्स है, जो रिटेल मार्केट से कंज्यूमर कहां से लेता है गुड्स एंड सर्विसेज, कहां से लेता है? वो रिटेल मार्केट से लेता है। तो रिटेल मार्केट में क्या प्राइसेस है गुड्स एंड सर्विसेज की, उसको कौन कैलकुलेट करता है? सीपीआई। होलसेल प्राइस को कौन कैलकुलेट करता है? डब्ल्यूपीआई। तो डब्ल्यूपीआई का यूज तो हम inflation के लिए करते हैं, जबकि जो सीपीआई होता है उसका यूज हम डीए के लिए कैलकुलेशन में लाते हैं। जैसे देखिए आप ये देखा, the dearness allowance DA for the government employees is calculated based on the latest consumer price index for industrial worker CPI IW. ध्यान दे, सीपीआई भी कई तरह का होता है। तो जो सीपीआई आईडब्ल्यू है, इंडस्ट्रियल वर्कर्स के लिए जो सीपीआई निकाला जाता है, उसी के बेस पर इंडिया में डियरनेस अलाउंस या डीए की घोषणा की जाती है, जिसमें हर छह महीने में आपने देखा होगा गवर्नमेंट एम्प्लॉइज की सैलरी बढ़ जाती है डीए के कारण, महंगाई बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई। तो हम महंगाई के लिए किसको करते हैं? सीपीआई को। और inflation के लिए किसको कर रहे हैं? इसको, डब्ल्यूपीआई को। तो डब्ल्यूपीआई inflation को कैलकुलेट करता है, ठीक है, और डियरनेस अलाउंस किसके बेस पे होता है? सीपीआई के बेस पे। अब बेसिक क्लियर हो गया, अब थोड़ा हम जल्दी जल्दी कर लेंगे। Number two, meaning of deflation. Deflation is the opposite of inflation. ये inflation का अपोजिट कॉन्सेप्ट है deflation. क्या बताता है देखिए, when there is a continuous and long term decrease in the general price level it is called deflation. जैसे continue general price level increase हो रहा था लॉन्ग टर्म में तो उसको inflation कहा था, उसी का अपोजिट में अगर वो डिक्रीज हो जनरल प्राइस लेवल अगर कंटिन्यूअसली लॉन्ग टर्म में डिक्रीज हो रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे फिर? deflation कहेंगे। ठीक है, in this case inflation rate becomes negative. सबसे इंपॉर्टेंट बात, deflation में जो inflation रेट है वो क्या हो जाती है? नेगेटिव। inflation जीरो है इसका मतलब है कि प्राइसेस इक्वल है, है ना। और inflation अगर प्लस में है इसका मतलब है प्राइसेस राइज हो रही है, और inflation अगर नेगेटिव है इसका मतलब है प्राइसेस डिक्रीज हो रही है। तो deflation के केस में क्या होता है, inflation rate becomes negative, negative हो जाती है। Deflation can lead to recession, और deflation अल्टीमेटली किसमें कन्वर्ट हो जाती है, ये हो सकता है deflation के कारण आपके रिसेशन आ जाए इकोनॉमी में। ठीक, अब देखते हैं number three, meaning of reflation. अब हम reflation देखने जा रहे हैं, ध्यान रखना ये कॉन्सेप्ट अलग अलग। अब when there is an increase in the general price level and production as a result of measures to remove deflation, it is called reflation. Deflation को हम दूर करना चाहते हैं, deflation प्रॉब्लम है, ठीक है, deflation को हम रिमूव करना चाहते हैं, उसे हम हटाना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या क्या किया हमने, क्या किए, एफर्ट्स किए, और उस एफर्ट्स के कारण जनरल प्राइस लेवल और प्रोडक्शन क्या हुआ, इंक्रीज हुआ, तो इसको हम reflation कहेंगे। ऐसे मेजर्स जिसके कारण deflation रिमूव होती है, जब हम उसको यूज में लाते हैं तो जनरल प्राइस लेवल क्या होगा, उसके कारण इंक्रीज होगा, तो उसी को हम reflation कहेंगे। ठीक है, reflation is a fiscal और monetary policy design to expand output, stimulate spending and curb the effects of deflation. जैसा कि मैंने बताया, deflation से क्या होता है, रिसेशन आती है, तो गवर्नमेंट क्या करती है, या तो फिस्कल पॉलिसी यूज करती है या मॉनेटरी पॉलिसी आरबीआई यूज करता है। इन दोनों ही केस में क्या किया जाता है, डिमांड को इंक्रीज करने का एफर्ट किया जाता है ताकि जो भी deflation के इफेक्ट्स हैं वो रिमूव किए जा सके और इकोनॉमी को वापस से किस पे लाया जा सके, पाथ पे। Which usually occurs after a period of economic uncertainty और ए रिसेशन। जैसा कि मैंने बताया, ये प्रॉब्लम कब होती है, जब रिसेशन की प्रॉब्लम होती है। तो अब हम रिसेशन को दूर करने के लिए, deflation को दूर करने के लिए हम क्या करते हैं कि गवर्नमेंट ऐसे प्रयास करती है, ऐसे एफर्ट्स करती है जिसके कारण क्या होता है, जनरल प्राइस लेवल इंक्रीज होने लगता है, प्रोडक्शन इंक्रीज होने लगता है, तो इसको हम reflation कहते हैं। The term may also be used to describe the first phase of economic recovery after a period of contraction. तो इसी को हम इकोनॉमिक रिकवरी, जो आपने ट्रेड साइकिल अगर कभी पढ़ा हो तो ट्रेड साइकिल में कई साइकिल होते हैं, तो उसमें रिसेशन के बाद जब रिकवरी आती है तो ये फर्स्ट फेज है उस रिकवरी का, ठीक है, जिसमें reflation होता है।
फिर है फोर्थ पॉइंट देखिए, मीनिंग ऑफ disinflation. ध्यान रखना है, अब ये disinflation बात कर रहा हूं मैं, इनके वर्ड्स पे ध्यान रखना। When there is a decrease in the general price level as a result of measures to remove inflation, it is called disinflation. कहने का मतलब inflation है मार्केट में, आपने inflation को दूर करने के लिए क्या किया, आपने रिमूव करने के लिए उसको मेजर्स यूज किए, ठीक है, उसके कारण क्या हो गई, उसके कारण जनरल प्राइस लेवल क्या हुआ, डिक्रीज होने लगा। आप inflation थी पहले से मार्केट में inflation थी, आपने inflation को inflation को आपने क्या किया, रिमूव करने की कोशिश की, ट्राई किया, उसको मेजर्स यूज किए, तो उसके कारण क्या हुई, inflation डाउन हुई। तो इससे क्या हुआ, decrease in the general price level, general price level में डिक्रीज हुआ, तो इसी को हम disinflation कहते हैं, यानी कि inflation को दूर करने के कारण जो डाउन होती है प्राइसेस उसको हम disinflation कहते हैं। Disinflation is a decrease in the rate of inflation. Disinflation क्या बताती है कि inflation की रेट में कितना डिक्रीज हुआ है उसी को disinflation कहते हैं। A slow down in the rate of increase of the general price level of goods and services over time. और इसके कारण क्या होता है, disinflation के कारण क्या होता है, लॉन्ग टाइम में जो prices of goods and services है वो धीरे धीरे क्या होती चली जाती है, डिक्रीज होती चला जाती है, जिससे जनरल प्राइस लेवल भी क्या हो जाता है, ठीक है, slow down in the rate of increase of general price level. ध्यान रखना, ये केवल जनरल, मान लीजिए पहले inflation फाइव परसेंट से इंक्रीज हो रही थी, अब ये उसको डाउन करके क्या कर देगा, फोर परसेंट, थ्री परसेंट, ठीक है ना, ये चीज हुई है, उसकी रेट इंक्रीज तो inflation अभी भी है, inflation अभी भी है, बस उसकी जो रेट है मान लीजिए पहले चल रही थी वो फाइव परसेंट, ठीक है, अब हमने उसको डिक्रीज करके कहां तक लिया है, फोर परसेंट पे, तो भी प्लस में ही हुआ ना, ये दोनों प्लस में ही हुए, ठीक है, तो ये हुआ है यहाँ पे। अब आगे देखते हैं, it is the opposite of reflation. Reflation के जो अपोजिट में कॉन्सेप्ट है उसे हम कौन सा कॉन्सेप्ट कहेंगे, disinflation. फिर आगे देखते हैं fifth, meaning of currency inflation. Currency inflation क्या होता है देख लीजिए। When the general price level increases due to increases in the supply of money in the country, it is called currency inflation. सीधी सी बात है, मार्केट में करेंसी की सप्लाई इंक्रीज हो गई है, करेंसी की सप्लाई इंक्रीज होने के कारण जो जनरल प्राइस लेवल इंक्रीज हुआ है, जो गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइसेस इंक्रीज हुई है, उसी को हम currency inflation कहते हैं। इसमें क्या होता है, currency inflation is a situation in which more money becomes available without an increase in production and services, causing prices to rises. सीधी सी बात है भाई, इकोनॉमी में प्रोडक्शन बढ़ रहा नहीं है, प्रोडक्शन मान लीजिए बढ़ रहा है फाइव परसेंट की स्पीड से, ठीक है, और आपने मनी की जो सप्लाई है, मनी सप्लाई आपने क्या कर दी, मनी सप्लाई को सिक्स परसेंट की स्पीड से इंक्रीज कर दिया, ठीक है, तो इसका मतलब वन परसेंट इंक्रीज हुआ ना मनी सप्लाई ज्यादा, तो ये क्या हो जाएंगी, प्राइसेस इंक्रीज हो जाएंगी, ठीक है, क्योंकि असली चीज कभी भी ध्यान रखना, इकोनॉमी में असली चीज क्या होती है, गुड्स एंड सर्विसेज। इसीलिए हमने गुड्स एंड सर्विसेज के फ्लो को रियल फ्लो, वास्तविक प्रवाह कहा था। जब वो आय का हमने चक्रीय प्रवाह पढ़ा था ना, सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम, तो उसमें रियल फ्लो हमने किसको माना था, गुड्स एंड सर्विसेज को, है ना, और मनी को हमने क्या माना था, मॉनेटरी फ्लो, ठीक। तो इसलिए रियल फ्लो हमेशा गुड्स एंड सर्विसेज होता है। जब तक प्रोडक्शन नहीं होगा तब तक कुछ नहीं हो सकता। अब आगे देखते हैं, सिक्स नंबर देख लेते हैं, मीनिंग ऑफ imported inflation. अब ये imported inflation क्या होती है देखते हैं। When the general price level in the country increases due to increase in increase in prices of imported goods and services, it is called imported inflation. कहने का मतलब हम जब हम क्या करते हैं, फॉरेन से इंपोर्ट करते हैं चीजों को, जैसे ऑयल हो गया, बहुत सारी चीजें हम इंपोर्ट करते हैं विदेशों से, है ना, फॉरेन कंट्रीज से। अगर वहां इनकी प्राइसेस इंक्रीज हो जाए और उन प्राइसेस के कारण क्या है, इंडिया में भी उनकी प्राइसेस इंक्रीज हो जाएंगी। जैसे मान लीजिए पेट्रोल हमने इंपोर्ट किया और पेट्रोल की मान लीजिए किसी कारण वॉर हो गया, जैसे यूक्रेन और रशिया का युद्ध हो गया, ठीक है, उसके कारण क्या हुआ, पेट्रोल की प्राइसेस हायर हो गई, और पेट्रोल की प्राइसेस हाई होने के कारण इंडिया में भी पेट्रोल क्या हुआ, कॉस्टली हो गया, और पेट्रोल कॉस्टली हुआ, महंगा हुआ पेट्रोल, तो जितना भी जो गुड्स एंड सर्विसेज आती थी ट्रांसपोर्ट के जरिए वो सारी क्या हो जाएंगी, कॉस्टली हो जाएंगी, तो उससे क्या होगा, इंक्रीज हो जाएंगी प्राइसेस। इसी को हम imported inflation कहते हैं। ये क्यों ही है, ये inflation क्यों ही है, क्योंकि इंपोर्ट की जा रही जो गुड्स एंड सर्विसेज है वो उन वो महंगी हो गई है, उनकी कॉस्ट बढ़ गई है, जिसके कारण इसे हम imported inflation कहते हैं। फिर आगे देखते हैं seventh number, meaning of demand pull inflation. जैसा कि नाम से स्पष्ट है, when the general price level starts increasing due to increase in demand for goods and services in the country, it is called demand driven inflation और demand pull inflation. जब आपकी इकोनॉमी में डिमांड किसी कारण से इंक्रीज हो जाए और उस डिमांड इंक्रीज होने के कारण क्या होगा, डिमांड इंक्रीज होगी तो जाहिर बात है प्राइसेस भी इंक्रीज होंगी। तो जब डिमांड इंक्रीज होने के कारण गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइसेस इंक्रीज होती हैं तो उसे हम कौन सी inflation कहेंगे, demand pull inflation, क्योंकि ये inflation किसके कारण हुई है, डिमांड पुल होने के कारण, डिमांड इंक्रीज होने के कारण। When demand for goods और services rises faster than the supply of those goods and services, the result is demand pull inflation. मान लीजिए आपके इकोनॉमी में प्रोडक्शन बढ़ रहा था टेन परसेंट की स्पीड से। प्रोडक्शन किस स्पीड से, किस स्पीड से बढ़ रहा है प्रोडक्शन? टेन परसेंट की स्पीड से। लेकिन जो डिमांड बढ़ रही है इकोनॉमी में वो बढ़ रही है फिफ्टीन परसेंट की स्पीड से। तो इसका मतलब है फिफ्टीन में से टेन गए तो फाइव परसेंट, फाइव परसेंट जा मोर डिमांड है आपकी इकोनॉमी में, और इसी के कारण प्राइसेस क्या होंगी, राइज। प्रोडक्शन भी बढ़ रहा है, डिमांड भी बढ़ रही है, दोनों इंक्रीज हो रहे हैं, लेकिन ये टेन परसेंट से इंक्रीज हो रहा है और ये फिफ्टीन परसेंट से, इस कारण से प्राइसेस राइज हो रही है। ऐसा कब होता है? जब मान लीजिए आपकी पॉपुलेशन, जैसे भारत में जनसंख्या बहुत तेज गति से बढ़ रही है, ठीक है, तो प्रोडक्शन तो इंक्रीज हो रहा है इंडिया में भी, ठीक है, वर्ल्ड में भी इंक्रीज हो रहा है प्रोडक्शन, लेकिन वर्ल्ड की जो इकोनॉमी है उसमें प्रोडक्शन की स्पीड जितनी है ना, उससे तेज स्पीड क्या है, पॉपुलेशन की स्पीड है बढ़ने की। इस कारण से जो inflation है वो इस कारण से आपको दिखती है, इसी कारण प्राइसेस हाइक होती रहती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्लियर यहां तक। अब हम आगे बढ़ते हैं, एट्थ नंबर देखते हैं, meaning of cost push inflation. Cost push, ठीक है, when the general price level starts increasing due to increase in the cost of goods and services in the country, it is called cost push inflation. जब गुड्स एंड सर्विसेज की कॉस्ट किसी कारण से बढ़ जाए, कोई भी कारण हो सकता है गुड्स एंड सर्विसेज की कॉस्ट बढ़ने का, और वो कॉस्ट बढ़ने के कारण क्या होगा, वो गुड्स एंड सर्विसेज भी क्या हो जाएंगी, कॉस्टली हो जाएंगी, ठीक है, तो वो महंगी हो जाएंगी, तो उनकी प्राइसेस क्या हो जाएंगी, अप हो जाएंगी, इंक्रीज हो जाएंगी, जनरल प्राइस लेवल भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो ऐसी inflation को हम cost push inflation कहेंगे, क्योंकि ये inflation किसके कारण हुई है, कॉस्ट में इंक्रीमेंट के कारण ये inflation हुई है। Cost push inflation occurs when overall prices increases increase due to increases in the cost of wages and raw material. जैसा कि मैंने बताया, हो सकता है रॉ मटेरियल के भाव बढ़ जाए किसी कारणवश, रॉ मटेरियल की प्राइसेस क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए, कोई भी कारण हो सकता है। मान लीजिए कोई माइनिंग थी वो नहीं हो पा रही है किसी कारणवश, ठीक है, तो उस कारण रॉ मटेरियल की प्राइसेस बढ़ गई। जैसे ज्वेलरी सेक्टर में अगर गोल्ड की मान लीजिए कोई खदान है, कोई माइनिंग है, वो बंद हो जाए तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, प्रोडक्शन डाउन हो जाएगा, ठीक है ना, तो कॉस्ट बढ़ जाएगी उसकी। कॉस्ट ऑफ वेजेस बढ़ जाए, मान लीजिए मजदूरों ने हंगामा कर दिया, हमारी क्या बढ़ाओ, वेजेस बढ़ाओ, हमारा क्या बताओ बढ़ाओ, कॉम्पनसेशन बढ़ाओ, कॉम्पनसेशन टू the employees, ठीक है, तो ये कॉम्पनसेशन बढ़ेगा या वेजेस बढ़ेगी तो उससे क्या होगा, कॉस्ट बढ़ेगी प्रोडक्शन की, और प्रोडक्शन की कॉस्ट बढ़ेगी तो फिर inflation भी बढ़ेगी, ठीक है, इंक्रीज हो जाएगी। फिर नाइन्थ नंबर देख लेते हैं हम, मीनिंग ऑफ stagflation. ये एक अलग कॉन्सेप्ट है, इसको भी देख लीजिए। Stagflation is the simultaneous appearance.
In an economy of slow growth, high unemployment and rising price. Stagflation क्या होता है? तीन चीजों के कॉम्बिनेशन जब हो जाए एक साथ, तीन चीजों का कॉम्बिनेशन हो जाए तो उसे हम stagflation कहेंगे। कौन कौन से तीन कॉम्बिनेशन? पहला तो इकोनॉमी में स्लो ग्रोथ हो, ठीक है, जो जीडीपी की ग्रोथ रेट है वो कम हो जाए। दूसरा हाई अनएम्प्लॉयमेंट हो जाए, यानी कि जो भी बेरोजगारी है वो क्या हो जाए, बढ़ जाए, इन हाई अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए, ठीक है, और प्राइसेस फिर भी राइज होती रहे कमोडिटीज की। तो इन तीनों चीजों के कॉम्बिनेशन को हम कहते हैं stagflation. जब ऐसी सिचुएशन हो तो उसे हम क्या कहेंगे, stagflation. In such a situation the demand becomes very less. इस केस में क्या हो जाती है, डिमांड बहुत कम हो जाती है, ठीक है। For example corona time period में आपने देखा होगा कि अचानक से देश में लॉकडाउन लग गया था कोरोना टाइम पीरियड में। तो क्या हुआ था, if there is a sudden unexpected increase in the price of a commodity like oil prices surge accordingly while profit drops. इस केस में क्या हो जाता है कि अचानक से मार्केट बंद हो गया था, ठीक है, कोरोना में, तो आपने देखा होगा डिमांड भी बहुत कम हो गई थी, और जो पेट्रोल था, जो पेट्रोल की प्राइसेस थी, हालांकि एक बार के लिए वो क्या हुई थी, डाउन हुई थी, लेकिन जब प्रोडक्शन कम होने लगा, भाई इकोनॉमी डाउन हुई तो एक बार तो पेट्रोल की प्राइसेस क्या हुई, नीचे आई थी, लेकिन जब पेट्रोल की प्राइसेस काफी नीचे के लेवल पे डाउन आ चुकी थी और फिर काम करने वाले वर्कर्स नहीं मिल रहे थे, तो उसके कारण क्या हुआ था, फिर से उसकी प्राइसेस में क्या होगा, हो गया था, इंपैक्ट हो गया था। तो उस दौरान ये प्रॉब्लम जनरेट होती है, like oil prices surge accordingly while profit drops. The conflict between increased prices and reduced profit lead to a stagflation situation. और इसी को हमने क्या कहा है, stagflation सिचुएशन। आप तो तीन चीजें ध्यान रखो, जब स्लो ग्रोथ हो इकोनॉमी में, हाई अनएम्प्लॉयमेंट हो और राइजिंग प्राइसेस हो, तो उसे हम stagflation कहते हैं। फिर टेंथ नंबर है, देखिए मीनिंग ऑफ core inflation. ये क्या होता है? Core inflation refers to inflation based on the consumer price index. Core inflation किसके ऊपर बेस है? सीपीआई के ऊपर, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के ऊपर ये बेस्ड होती है। Covering the inflation of all the goods and services except the volatile foods and fuel prices. Fuel और फूड की प्राइसेस, क्योंकि ये बहुत ज्यादा वोलेटाइल होती हैं, एक दिन में ऊपर नीचे हो जाती हैं, इसलिए इनकी प्राइसेस को छोड़कर जितनी भी देश में गुड्स एंड सर्विसेज हैं उन सब की प्राइसेस को कौन काउंट करता है? core inflation. बाकी जितनी भी inflation थी वो नहीं काउंट करती, लेकिन core inflation में ये काउंट किया जाता है। Analysis do not calculate the food and petroleum prices because of their highly volatile price in the commodity market, क्योंकि कमोडिटी मार्केट में इनकी प्राइसेस काफी वोलेटाइल होती हैं पेट्रोलियम की और फूड की, इस कारण को, इस कारण से इनको क्या है, कैलकुलेट करना आसान नहीं होता, इसलिए core inflation में इसको ऐड नहीं किया जाता।
फिर अगला है 11, meaning of headline inflation. Headline inflation refers to the inflation based on the consumer price index covering the inflation of all the goods and services included the volatile food and fuel prices. सबसे बड़ी inflation यही होती है, यानी कि inflation का सबसे बड़ा डाटा यही होता है headline inflation. जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज है इंडिया में, चाहे से वो फ्यूल प्राइसेस हो या वॉलेटाइल फूड हो या कुछ भी हो, सबको किसमें काउंट किया जाता है? सबकी प्राइसेस को headline inflation में काउंट किया जाता है। इसलिए ये सबसे बड़ी inflation मानी जाती है कि इससे आपको पता चल जाता है इकोनॉमी का कि आपके देश में किस तरह से प्राइसेस इंक्रीज हो रही है। फिर आता है 12 number, meaning of open inflation. ये देख लेते हैं। When prices rise in an open market, that is a market where there is no control on prices by the government और any authority, then such inflation is called open inflation. भाई प्राइसेस राइज हो रही है तभी तो inflation होता है, लेकिन ऐसी inflation जिसमें गवर्नमेंट का कोई भी इंटरफेरेंस नहीं हो, गवर्नमेंट किसी भी प्रकार से प्राइस को कंट्रोल करने की कोशिश नहीं कर रही है, ओपन मार्केट में चल रहा है सारा का सारा काम, तो उसे हम open inflation कहेंगे। फिर नेक्स्ट है 13, मीनिंग ऑफ suppressed inflation. ये क्या होती है देखिए, when government prevents price rise through price control rules like subsidy, rationing etcetera, it is known as suppressed inflation. इसमें क्या हो रहा है, इसमें भी inflation का मतलब प्राइस तो राइज हो रही है, लेकिन इन प्राइस राइज को कौन कर रहा है, कंट्रोल कौन कर रहा है, गवर्नमेंट कर रही है। वो सब्सिडी दे रही है, राशनिंग कर रही है, और भी अलग अलग तरह के रूल्स बना रही है प्राइस राइज को लेकर, है ना। जैसे नेसेसरी गुड्स हो गई तो उनके ऊपर प्राइस कैप लगा दिया जाता है कि आप इससे ज्यादा भाव में ये चीजें नहीं बेच पाएंगे। तो जब गवर्नमेंट इंटरफेयर करे, गवर्नमेंट कंट्रोल करे प्राइस को, तो उस वक्त हम उस inflation को कहेंगे suppressed inflation. ये कब किया जाता है, जब जो अनिवार्य वस्तुएं होती है जिनको हम नेसेसरी गुड्स कहते हैं ना, जब उनकी प्राइसेस बहुत ज्यादा हाई होती है ना, तो गवर्नमेंट इसी इसी चीज का यूज करती है और तब उसे हम सप्रेस suppressed inflation कहते हैं, क्योंकि कीमतें तो बढ़ती रहती हैं, प्राइसेस तो इंक्रीज होती रहती हैं, लेकिन वो कंट्रोल वे में इंक्रीज होती हैं, गवर्नमेंट उसे कंट्रोल करती रहती है, तो उसे हम suppressed inflation कहेंगे। फिर है 14 नंबर का मीनिंग ऑफ structural inflation, ये देख लेते हैं। Structural inflation is the one prevailing in the in most developing countries. Structural inflation कहां होती है? डेवलपिंग जो कंट्रीज है उनमें पाई जाती है ज्यादातर structural inflation. The the situation is due to the operation of the structural weakness existing in a developing country.
developing economy. For example agricultural bottlenecks, resources constraint, foreign exchange bottleneck, lack of infrastructure etcetera. ये क्या होता है, जो डेवलपिंग कंट्रीज होती है उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी होती है, हम सभी जानते हैं। वहां क्या होती है, कैपिटल की कमी होती है। कैपिटल कम होता है तो वहां क्या होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी कम होता है, रिसोर्सेज भी कम होते हैं, ठीक है। एग्रीकल्चर सेक्टर भी उतना डेवलप नहीं होता, फॉरेन एक्सचेंज भी नहीं आता उनके पास, ठीक है। तो इसके कारण वहां क्या होता है, inflation होता रहता है, जो प्राइसेस हैं वो इंक्रीज होती रहती हैं, तो इसको हम structural inflation कहते हैं। अब है 15 Forms Of Inflation. अब हम inflation के फॉर्म्स देख लेते हैं कि inflation के चार फॉर्म कौन कौन है। तो देखिए पहला है creeping inflation. Creeping inflation किसे कहते हैं? If the rate of inflation is low up to three percent, यदि inflation की रेट तीन परसेंट तक है, थ्री परसेंट तक है, तो उसे हम कौन सी inflation कहेंगे? Creeping inflation. फिर है वॉकिंग और trotting inflation. Rate of inflation is moderate three to seven percent, this is a tonic for an economy. Three to seven percent की जो inflation रेट है उसे वॉकिंग या trotting inflation कहा जाता है। जनरली इसे टॉनिक भी माना जाता है कि इतनी प्राइसेस इकोनॉमी में राइज होनी चाहिए ताकि प्रोड्यूसर को क्या रहे, प्रॉफिट का चांस रहे और वो प्रोडक्शन को इंक्रीज करता रहे, ये माना जाता है, ठीक है ना। इसी इसी में एक creeping inflation भी आ जाती है, ठीक। रनिंग और galloping inflation क्या होती है? Rate of inflation is high greater than ten percent. जब inflation रेट टेन परसेंट से ज्यादा हो तो उसे हम running inflation या galloping inflation कहते हैं। और रनवे और hyper inflation क्या होती है? Rate of inflation is extreme, जब बहुत ही ज्यादा inflation की रेट हो जाए तो उसे हम कहेंगे रनवे और hyper inflation. ये अप्रोक्सीमेटली मान लो पच्चीस पचास परसेंट, पच्चीस परसेंट इससे भी ऊपर हो सकती है। जैसे अभी आपने देखा होगा श्रीलंका में hyper inflation आ गई थी, है ना। ये पाकिस्तान में भी hyper inflation चल रही है अभी करंट में, ठीक है। इससे पहले ग्रीस की इकोनॉमी hyper inflation के दबाव से प्रॉब्लम में आई थी। तो ऐसे जब जब किसी देश में रनअवे या hyper inflation आ जाती है, उस देश को मान के चलना, उस देश की इकोनॉमी को बर्बाद होने से बचाना बहुत कठिन होता है, बहुत कठिन हो जाता है। तो इसलिए उसको जनरली वॉकिंग या trotting inflation में ही रोकना चाहिए। अगर ये रनिंग में निकल जाती है तो भी कठिन हो जाता है। इसलिए गवर्नमेंट क्या कोशिश करती है कि थ्री टू सेवन परसेंट के बीच में रखे या लेस देन टेन परसेंट रखे। तो ये थे फ्रेंड्स हमारे inflation के सारे के सारे टाइप्स, और आपने देखा होगा कंप्लीट हमारा ये टॉपिक।
स्टूडेंट्स, मेरे दो चैनल हैं, एक है Techy Pawan Academy, दूसरे का नाम है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेंटर। यूट्यूब के हैं दोनों चैनल। Techy Pawan Academy पर आपको सारा एजुकेशनल कंटेंट मिलेगा Economics के बारे में, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेंटर पर आपको share market, NPS, CCS, NPS rules, PPF, fixed deposit schemes, gold investment schemes, SBI schemes, post office की स्कीम्स, एमएस एक्सेल की मास्टर सीरीज, कंप्यूटर और मोबाइल के सॉल्यूशंस और बेस्ट इन्वेस्टमेंट प्लान की 100% सही और संपूर्ण जानकारी मिलेगी। तो आप मेरे दोनों चैनल जरूर Subscribe कर लें। आज का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।